राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एराइज कंपनी के Agromin Max Micronutrients के बारे में। इसके बारे में कंप्लीट जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। इसके अंदर कौन-कौन से तत्व दिए गए हैं, कौन-कौन सी फसलों पे आप इसका उपयोग कर सकते हैं, क्या इसकी डोज है, क्या इसकी कीमत है, सब कुछ किसान भाइयों बड़े अच्छी तरीके से मैं आपको इस वीडियो को मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी मिल सके। जैसा कि किसान भाइयों आप सभी जानते हैं, एक पौधे को अच्छी तरीके से ग्रोथ करने के लिए, फल बनाने के लिए, फूल बनाने बनाने के लिए, अपनी ग्रोथ को अच्छे से कवर करने के लिए और पौधा अपनी ग्रोथ को अच्छी तरीके से ग्रहण कर सके, इन सभी के लिए लगभग 16 से लेकर 17 तत्वों की आवश्यकता पड़ती है। यदि इनमें से किसी भी एक तत्व की कमी आ जाती है तो पौधा अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाता है और उसके ऊपर जो है फल और फूलों की जो संख्या होती है किसान भाइयों वो काफ़ी कम रह जाती है। तो इसमें किसान भाई जो हमारे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उन्हें तो लगभग सभी किसान भाई डालते हैं, जैसे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटास है, इन सभी की पूर्ति तो सभी किसान भाई करते हैं, चाहे वो बुआई पे करें चाहे वो पहले खाद के रूप में करें। लेकिन जो Micronutrients होते हैं जैसे iron, copper, manganese, boron, chlorine, zinc, molybdenum या निकल, इस तरह के जो हमारे Micronutrients होते हैं इन्हें कोई भी किसान भाई नहीं डाल पाते हैं और इनकी कमी जैसे ही फसल के अंदर किसान भाइयों आती है, हमारे जो फूल होते हैं वे झड़ने शुरू हो जाते हैं, फलों का साइज छोटा रह जाता है, फल अच्छी तरीके से ना ही तो बड़े हो पाते हैं और ना ही वो समय से पक पाते हैं। तो बहुत सारी दिक्कतें जो हमारी फसलों के अंदर आनी शुरू हो जाती है। तो Micronutrients जो हमारे होते हैं इनकी आवश्यकता किसान भाइयों आपको पड़ती है और इनकी पहचान आपको बड़ी आसान है। इनकी पहचान यदि आप कर लेते हैं तो उसके बाद जैसे ही आप इनका उपयोग करेंगे किसान भाइयों आपकी फसल जो है अच्छी तरीके से ग्रोथ करने लगेगी और फल और फूलों की संख्या भी बढ़ जाएगी। तो Agromin Max जो Micronutrients है इसके अंदर किसान भाइयों आपको ये सभी जो तत्व हैं बड़े आसानी के साथ इसके अंदर डाल करके दिए गए हैं। तो ये क्या-क्या फ़ायदा करेगा सबसे पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फूलों की संख्या को बढ़ाएगा, फलों की संख्या को बढ़ाएगा, जो हमारे फल और फूल झड़ने शुरू हो जाते हैं उन्हें झड़ने से रोकेगा, आपकी फसल को लगातार हरी भरी बना करके रखेगा, फलों के साइज को किसान भाई बढ़ाएगा और आपकी फसल बिल्कुल भी पीली नहीं पड़ेगी। तो इतने सारे कार्य जो है ये कर लेता है। अब बात करते हैं इसकी डोज की कि इसकी कितनी डोज आपको अपने पंप के अंदर लेनी है। तो इसका किसान भाई 25 ग्राम का जो पैक आपको देखने को मिलेगा, इस 25 ग्राम के पैक को आपको 15 लीटर वाले पानी के अंदर डाल करके तब इसका स्प्रे यदि आप करते हैं तो किसान भाइयों आपकी फसल को बहुत ही अच्छी तरीके से ये ग्रोथ करने में, फल और फूल बढ़ाने में, बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद आपकी करेगा। तो इस तरीके से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी कीमत की कि इसकी मार्केट में कितनी कीमत आपको देखने को मिल जाएगी। तो इसका जो 25 ग्राम का आपका पैकेट देखने को मिलता है ये मात्र 30 से लेके पैंतीस रुपये के आसपास मार्केट में देखने को मिल जाएगा। बहुत कम खर्च में किसान भाइयों एक अच्छा उत्पादन आप जो है Agromin Max Micronutrient से ले सकते हैं। आपको ये नहीं है कि इसी कंपनी का डालना है, किसी भी कंपनी का आप डाल सकते हैं, लेकिन Micronutrients का उपयोग आपको अपनी फसलों के अंदर अवश्य करना चाहिए। इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट आपको देखने को मिल जाते हैं। और जब आप इसका स्प्रे करें, ध्यान रखें खेत के अंदर नमी होनी चाहिए। नमी होगी तो और भी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और यदि आप चिपको इसके साथ मिला लेते हैं तो किसान भाइयों क्या कहने, क्योंकि चिपको मिलते ही ये पत्तियों पर अच्छी तरीके से चिपक जाएगा और भी लंबे समय तक ये आपकी फसलों की लंबाई को, ग्रोथ को, फसलों के अंदर फल और फूलों की संख्या को बढ़ाता चला जाएगा। तो इस तरीके से किसान भाइयों आप जो है Agromin Max के Micronutrients का उपयोग करके एक सही और अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को राम राम जी।